तो दोस्तो मैं पास लोगों को एक गिप्ट गिववे करने जा रही हूँ एक लेमन ग्राश है और इसके वार ड्राई रिल्लीव है और एक ग्रीन टी है नमस्तकर दोस्तो जोती न्यूट्रीम चैनल में आप सोलीगा स्वागते तो हर्यारा में पहुंच चुकी हूँ दोस्तो मैं हर्यार में वीडियो बनाऊंगी और यहां पर कुछ पाउदे है चाय के तो ग्रीन टी जैसे वार लेमन ग्राश और इस्टीवा तो मैं आप लोगो को अभी चाय बना के दिखाऊंगी और पाउदे सबसे पहले आप लोगों को दिखा देती हूँ तो दोस्ते मैं आप लोगों के बारे में मताएंगे कौन सा पाउदा है यह लोंग के पाउदे हैं लोंग इसको अच्छे से पत्ते को हम तोड़ भी सकते हैं स्वस्त पत्ते को तो इससे हमें देख भी पाएंगे कि खुश्बू भी बिल्कुल आप देखेंगे तो लोंग की खुश्बू आएगी इसमें जैसी लोंग में आती है तोड़ने की भी होशकता नहीं है ऐसे भी इतला ही आएगए तो दोस्ते लोंग का पदा है तो इसमें एक भी लोंग आप देख सकते हैं तुलसी का पता है और तुलसी का पता है और तुलसी का पता मीठा वेट नहीं है पता है हमारे गाओं का तो मीठा नहीं होता है तो आप देख सकते हैं लेमन ग्राश का पौदा है यह इस मोसम में ज्यादा सर्वाइब नहीं कर पाता तो यह थोड़े दिन में बिल्कुल और भी ज्यादा सूपता चला जाएगा थोड़ा सन्नमी वाला मोसम हो इस ठंड मे बने बताएंगे चाए के बारे में अभी मैं आपको चाए बना की दिखाऊंगी तो यह इन्हीं पोदो का प्रारूप है जो यहाँ पर लगे हुए है यह लेमन ग्रास है पोदो को शुखा के इस बोक्स में डाल दिया गया है दो साल तक इसकी लाइफ है भिना किसी परेश के लिए बेनिफीशियल है ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में सायता करता है और भी अंगिनत फायदे हैं आप लेंगे तो अपने आप आपको शरीर में ताजगी महसूस होगी अपने आप आपका शरीर इसको असेप्ट करने लगेगा दोस्तों मैं चाहे 5 लोगों को गिप कर यह हमारा स्टीविया है सब जानते हैं कि नैचरल स्वीटनर होता है प्राकर्तिक मिठा बोल सकते हैं चीनी की तरह होता है तो यह मातरा में कम लगता है और सो प्रतिशत प्राकर्तिक होता है पोधे से तोड़ के इस डिब्बे में सुखा के इसको डाला जाता है तो इसका यह है कि जो जो इसके ब्लड शुगर के या शुगर के डाबेटिक पेशेंट्स हैं उनकी शुगर को कंट्रोल करने में बहुत लाबदायक है और मतलब मोटापा भी कम रखता है मोटापे को बढ़ने नहीं देता तो सबसे मेजर बेनिफिट इसके यह हैं तो इसके हेल्थ ब नुकसान नहीं होगा जैसे प्रोसेश चीनी का मिल वाली चीनी का नुकसान होता है मोटापे के और डाबिटीज के पेशेंट को सेफ़ बच्चे भी यूज कर सकते हैं बढ़े भी सबके लिए ठीक है डेली यूज में जरूरी नहीं है कि आपको कोई हैल्थ प्रोब्लम है को लाया जाता है और यह भी दो साल तक सर्वाइव करती है उसके बाद भी चलते हैं लेकिन हम रिकमेंड करते हैं कि दो साल तक इसको यूज कर सकते हैं एक बार पैको इसमें भी ऑशदिया गुन है लिखा हुआ है कि आपको एनरजी से परिपूर्ण रखती है और प्राकर करें हो तुम्हें चनल के संस्क्राइब करें वीडियो को लाइक सेयर कमेंड करके जरूर रता है कैसा लगा वीडियो आज का ठीक है आप दोरनेक्ट फार्म्स के और भी प्राकरतिक उत्पादों के बारे में जानकारी ले सकते हैं हमारी वेबसाइट आपको डिस्क्रिप् हमारी वेबसाइट है www.dornextfarms.com दोस्तों चलते हैं आप लोगों को चाय बना के दिखाते हैं तो चलिए हम चाय बनाना इस्टार्ट करते हैं इसके पत्रे को निकाल लेते हैं तो हम ए श्टीवा है इससे थोड़ा सा निकाल लेते हैं तो हम आपको समागरी की पल्चे दे देते हैं तो हम छे लोगों के लिए चाय बनाएंगे छे लोगों को समागरी दिखा देते हैं आप लोगों को कितना कितना डालना है यह लेमन ग्राश है और यह ग्रीन टी है सबसे पहले हम पानी को उबलने देते हैं आप देख सकते हैं पानी मेरा उबल रहा है तो सबसे पहले मैं इसमें लेमन ग्राष डालूंगी दो चमश अब हम डालेंगे इस्टिवा और यह पत्ता मीठा होता है तो चीनी की जरूरत नहीं पड़ती है और जो सुगर के पेसेंट हो तो यह चाय पी सकते हैं तो अब हम इसमें ग्रीन टी डालेंगे और यह अंटीक आउक्सिडेंट होता है तो आप देख सकते हैं कलर आने लग गया है तो अब हम इसमें अद्रग भी डाल देते हैं तो यह लॉंग कपता है तो हम इसे भी डाल देते हैं और आप घर पे लॉंग जो होता है वो भी डाल सकते हैं चाय में कटो आप देख सेकते हैं चाय मेरा बनन के तयार हो यह चुका है अधी अच्छा मना हुआ है तो हब yapt to आप हम इसे चानते हैं तोया ऐकिzen के कफ thý अच्छा कलर आया हुआ है और काफी अच्छा खुसभू भी आ रही है तो दोस्तों ये चाय आप लोग एक बार घर पर बना के ज़रूर ट्राइब करें हमारा ग्रीन एकजिलेट यानि औस दिया काड़ा बनकर त्यार हो चुपा है इसे आप लोग भी घर में एक बार जरूर को पनाए और इससे जैसे सर्दी खासी दुखाम जैसी समस्या है तो एक कप में ही बहुता पुआराम मैसूस होगा और इसको खरीदने का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिले जाएगा चाय सालोगों को पिला दिते हैं और कैसा बनाया है सालोग में उताएं लिए लिए हराँ है विओ तो बहुत अच्छी है मिठी भी बन रही है यह जे घ्री नहें वी प्रगर्ति भी अच्छी चाय बनीगे ये कहां से मिलेगी ये चाय कैसे खरीच सकता हूं इसको आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा अपको लिंक प्रोवाइड करवादेंगे कुछ अच्छी है किसान के सिदा हमें पुछा धीगा जी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मगाने के लिए मिल जाएगा ठीक है जो रुप्लाइगा अजी अच्छी क्या आपको दोस्तों हम इलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कारण